गुरुदेव, आपी समझाए राम को प्रथाएं, लोग निर्धारित करते हैं राम अपने निर्धारित के पक्ष में जो भी कहना चाहे, प्रजा से कह सकता है और यदि प्रजा उसे स्विकार कर लेती है, तो राजा को भी उसे स्विकार कर लेना चाहे राम, अपनी बात विस्तार से कहो पत्र राम, अपनी बात विस्तार से कह सकता है मैं ये नहीं कह रहा, कि मैं जो कहूं बही होना चाही मुझे कोई अधिकार नहीं, आपकी आस्था, आपके विश्वास में हस्तक शेप करने का मैं तो मात्र आप सब के समक्ष एक प्रश्ण रखना चाहता हूं तो हमारे राज्य की प्रतिष्ठा के लिए पिछले एक वर्ष से दिरंतर भाग रहा है तो हमें इसका सम्मान करना चाहिए और हम हम है के इसकी बली देने को तत्पर है मैं आप सभी से एक प्रश्ण पूछना चाहता हूं हम जो इसके साथ कर रहे क्या वो मानविया है क्या ये पारितोशिक मिलना चाहिए इसे और किसलिये क्यूंकि एक प्रथा चली आ रही तो क्या हमें उस प्रथा पर चिंतन भी नहीं करना चाहिए यू इस प्रकार एक एक निर्दोश जीव की हत्या क्या उचित है पोई भी प्रथा पोई भी प्रथा जो हमें हमारे बर्चस्व का आभास कराती है हमें स्विकार्य हो जाती है हमारे वेदों में जो भी लिखा है हम प्राय उसे उसके प्रत्यक्ष रूप में ही मान लेते है क्योंकि जो प्रत्यक्ष है वो सरल है इन्तु हमारे शास्त्र ये भी कहते क्यों में जो भी लिखा है उसके विविदर्थ है और एक अर्थ ये भी है कि यज्य में किसी जीव को हानी नहीं पहुँचनी चाहिए किन्तु क्या हम उस पर ध्यान देते हैं यत पूरुशेण हवीशा यज्यम देवा अतनवत अस्तीनु तस्मादो जीओ यद विहव्यने जीरे अर्थात भारी यज्य से श्रेष्ट आंतरी की अग्य होता है हमारे शास्त्रों के गूड़ अठ को ना समझने का दन एक निर्दोष जीव को क्यों दिया जा मैं अपना मत इस बली के विरोध में रखता हूँ और प्रतिकात्मक बली प्रस्तावित करता हूँ प्रतिक कारे के निश्बादन के लिए यदि हम इश्वर को दूशी मान लिए तो ये समस्त मानव जाती के लिए एक कार की बात है इश्वर पे मुझे विश्वास है नहीं और मनुष्यों के उद्धार की आशा जो मुझे तुमसे है राम उसके साकार होने पर अवश्वास होता जा रहा है मेरा मत भी आपके साथ है राजकुमार मेरा भी मेरा भी मेरा भी मेरा भी मेरा भी तो क्या आप ये सिख्षित लोग निर्धारित करेंगे हमारी प्रथाएं राजकुमार हम आपकी समेर शीलता का सम्मान करते हैं किन्तु साथ में ये भी स्वर दिलाते हैं कि एक अश्वमेद यग्य एक सहस्य यग्यों के समान होता है और जब कोई राजा अश्वमेद यग्य में एक अश्व की बली देता है तो एक सहस्त्र अनपश्यों की बली रुकती है और इससे समश्प्रजा का भला होता है समश्प्रजा का लाब होता है अहिंसा पर्मोधर अहिंसा परमधर्म है अमारे शास्त्र ये भी तो कहते हैं किन्तु यदि हिंसा समाज के उधार के लिए हो तो वो हिंसा नहीं है वो अधर्म नहीं है और ये इसमर रहे राजकुमार कि राजा की कीर्थी से ही प्रजा की कीर्थी का संबंद होता है बल्कि उसके संरक्षण में मैंने तो यही सीखा है कि सो अश्व मेदों से बढ़कर पुन इसी एक के प्राणों की रक्षा करने में कौशल का यह अश्व समस्त आरे व्रत की तिगविजा यात्रा करके लोटा है और यदि अब हम इसकी बली दे देते है तो इससे बढ़कर हमारी पराजाए हो ही नहीं सकता अयोध्या की प्रतिष्ठा रगुकुल का गौरा यदि आश्रित हो तो ऐसे कर्मों पर जिन में प्रजा के राज्य के हित के लिए राजा का व्यक्तिगत त्याग प्रत्यक्षन ना के किसी निर्दोष जीव का मेरा कथन यदि अनूचित हो तो मेरा मार्क दर्शन कहें बस युवराज बस आपका कथन सर्वथा उचित है अहिंसा से बड़ा कोई धर नहीं आपकी अनुकमपा के समक्ष कोई तर्क परियाप्त नहीं आपके नेत्रों में आपकी वानी में आपके विचारों में हमने उस अश्व के लिए जो पीड़ा देखी है उसकी अनुभूती हमने भी की है